राम राम किसान मित्रों, हम अपने उसी खेत में खड़े हुए हैं, सरसों के खेत में, जिसमें हमने 45 से 46 की बुआई की थी और इस समय हमारे कटाई का काम जो है वो प्रारंभ हो चुका है। एक दिन पर हम कटाई का काम कर रहे हैं और काटने के बाद कुछ इस तरीके से पकी हुई हैं, वो दिख रही हैं। अब इसे हमें 10 मार्च को कटाई हमने शुरू किया है तो 144 दिन से पूरे हो गए हैं आज। और अभी मैं आपको बता दूं कि इसमें जितनी कुछ दिक्कतें आई मैंने सब आपको बराबर बताया है। और अभी इसमें कुछ पौधे ऐसे भी हैं जो अभी हरे लगे हुए हैं, जो पके भी नहीं हैं, यानी अधपके हैं, तो उन्हें अभी कटाई के लिए बीच बीच में हम इन्हें छोड़ना भी पड़ता है। जो पक जाते हैं उन्हें बाद में काटा जाता है। बाकी पूरे तरीके से एक सार रूप से नहीं पकी है और उसका भी कारण जो है कि जो पानी देने के बाद जमा हुआ था वो सरसों जो है वो अभी कच्ची दिख रही है। बीच बीच में आपको पकी दिख रही होगी और बीच बीच में ये काफ़ी हरी हुई दिख रही हैं। तो जो हरी हैं इन्हें छोड़ दिया जाता है ताकि जो दो चार दिन लगेगा कटाई में, इसलिए थोड़ा कटाई में भी टाइम लग रहा है। जैसे कि आज तीसरा दिन है और हम कटाई लगभग कर रहे हैं। इसमें जो पके हुए पौधे हैं उन्हीं की कटाई करते हैं, बाकी को हम छोड़ते हुए कटाई कर रहे हैं। और अभी हम इसी वीडियो में चलते हैं और आपको दिखा देते हैं कि हमारी जो बावन दस थी, पी ए बावन दस बाहर की, उसकी क्या हाल है, वो पकाई पर कितने आई हुई है, जो कि इससे दस दिन पीछे बोई गई थी। तो चलिए हम चलते हैं अपनी पी ए बावन दस पर। फ़िलहाल कटाई का काम जो है वो पैंतालीस से छियालीस पर ही चल रहा है। ये है हमारा वो खेत जिसमें हमारी सरसों लगी हुई है पी ए बावन दस। आप देख सकते हैं ये लगभग एक सार रूप से पकी है, लेकिन इसमें भी कुछ कुछ पौधे जो हैं वो बीच बीच में ऐसे हरे दिख रहे हैं। कारण इसमें भी वही है कि थोड़ा जर्मिनेशन में दिक्कत आई थी, जो कि मैंने आपको बताया भी था। तो पानी देने के बाद जिन पौधों का जर्मिनेशन हुआ है वो अभी हरे बने हुए हैं, क्योंकि सिंचाई का काम भी आप जानते हैं कि एक महीने बाद ही होता है, तो इसलिए कुछ पौधों में अभी हरियाली बनी हुई है। बाकी लगभग पौधे जो हैं वो पकने पर हैं। और दानों को अगर देखा जाए तो जैसे देख लीजिए इसमें लालिमा आ चुकी है। अगर हम इनके दानों को देखते हैं तो अभी ये कच्चे हैं, देख लीजिए अभी ये कच्चे हैं, तो इन्हें अभी कटाई के लिए भी हम तैयार नहीं मानते हैं, क्योंकि जब तक ये दाने इस तरीके से हरे हैं तो इनमें तेल नहीं निकलेगा, ये सूख जाएंगी, ख़राब हो जाएंगी। तो इस तरीके से भी पकी है, लेकिन इसमें लग रहा है कि ऐसा जो है सात से आठ दिन जब तक हम उधर बावन दस जो पैंतालीस से छियालीस है उसकी कटाई करेंगे, तब तक ये भी पूरी रूप से पक करके तैयार हो जाएगी और इसकी भी कटाई का काम हम शुरू कर देंगे। बीच बाकी हमारी ये लगी हुई है जो हमने कहा था कि हम इसमें मक्का लगाएंगे, इसमें जीर आ गई है और अब भुट्टे बनना शुरू हो गए हैं। और देख लीजिए आपको भुए भी दिख रहे होंगे जो बालियां आ रही हैं। जीर तो इसमें सब में लगभग आ चुकी है।
और ये हमारी त्रिमूर्ति की 826 नंबर की मक्का है, जो कि पिछले साल उत्पादन जो रहा है उसका लगभग 60 क्विंटल एकड़ का रहा है। तो इस साल देखते हैं हमें क्या मिलता है। हमारे खेत में वैसे जो किसानों ने लगाया था वो हमें बताया था कि इतने क्विंटल का एकड़ जो मुझे उत्पादन मिला है। कुछ हमारी फ़सल जो है बीच में ख़राब भी हुई थी, जैसा बीच बीच में देख सकते हैं भी पौधे बिल्कुल छोटे छोटे हैं, जिनमें अभी जीर आने की अभी संभावना नहीं है। कुछ दिन टाइम इसमें और लगेगा, क्योंकि ये ख़राब हो गए थे तो इनमें बीच में फिर से बुआई की गई थी। हाँ, बीच बीच में जो पौधे बच गए थे उनमें जीर आ चुकी है। तो हम लगातार आपको अपडेट देते रहेंगे और ऐसी ही जानकारियों के लिए हमारे चैनल पर आप बने रहिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय जवान, जय किसान।